हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे youtube channel पर। दोस्तों मैं हूं प्रेम और आज आपके लिए यहां पर लेकर आया हूं मैं ग्राम पंचायत विकास अधिकारी का पेपर जो 25 फरवरी 2018 को हुआ था। तो यहां पर हम बात करेंगे आज इस पेपर के बारे में। इसमें 100 क्वेश्चन थे और 100 क्वेश्चन में हम देखेंगे कि किस तरीके के इसमें क्वेश्चन आए हुए थे। आने वाले जो इस बार समूह ग के फॉर्म भरे गए हैं, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी भी उसमें से एक है। तो इसमें हम देखेंगे किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और किस तरह का, का लेवल जो है Group C में ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के पेपर के लिए सेट किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर इन क्वेश्चंस को देखकर आप जितने ज़्यादा ओल्ड पेपर्स सॉल्व करेंगे उतने ज़्यादा ही आपके चांसेस बनते हैं। और फिर ऐसा होता है जो क्वेश्चन जो है आपने दूसरे पेपर में देखे हैं वो आने वाले एग्जाम में वो अच्छे से याद रहते हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इसमें पूरे पार्ट्स का। फटाफट सौ क्वेश्चन है, काफ़ी लंबा इसको नहीं खींच पाएंगे हम, तो फटाफट इसके आंसर्स आपको बताएंगे। इन क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, इन पर जो है आप आत्मविश्लेषण कर सकते हैं। काफ़ी एक क्वेश्चन के बारे में आप सर्च करिए इधर उधर से और इसका आंसर्स मैं आपको बताता जाऊंगा। तो दोस्तों इसका पहला क्वेश्चन है हिंदी से यहाँ पर है। तो हिंदी शब्दकोश में त्रय किस वर्ण के बाद आता है? तो डिक्शनरी की बात यहाँ पर होती है हिंदी की, तो त्रय जो है किस वर्ण के बाद आता है? तो ये त के बाद आएगा, ठीक है ना, ऑप्शन ए सही है। अगला है किस मुद्दे पर लेख लिखने में उस ताजी घटना का उल्लेख करना जिसके कारण वह मुद्दा चर्चा में आया, तो ये क्या कहलाता है दोस्तों? ये न्यूज पैक कहलाता है, ऑप्शन डी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है अब चला जाए यह वाक्य है। तो अब चला जाए वाक्य ये कैसा वाक्य है दोस्तों? ये भाववाच्य वाक्य है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। अब चला जाए, कर्ता के मन में ये भाव आ रहा है कि अब चलना चाहिए। अगला क्वेश्चन है औलाद किस भाषा का शब्द है? दोस्तों औलाद किस भाषा का शब्द है? ये अरबी भाषा का शब्द है, ऑप्शन ए सही है। निम्न में से किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में ध्यान देने की जरूरत है। तो किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है यहाँ पर है, तो माखनलाल चतुर्वेदी जी। इन चार ऑप्शन में से माखनलाल चतुर्वेदी जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला, बाकी सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा और कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन है कौन सी संज्ञा क्रियापद के साथ शुद्ध है? तो कौन सी संज्ञा है क्रियापद के साथ जो शुद्ध है? तो ये है दोस्तों जल की मात्रा, ठीक है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो जल की मात्रा राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस रचनाकार को महापंडित की उपाधि से विभूषित किया गया है? महापंडित की उपाधि से विभूषित किया गया दोस्तों राहुल सांकृत्यायन को, ठीक है, ये आप जानते होंगे, ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है वह खंबा गिर जाएगा, इस पंक्ति में कौन सा विशेषण है? दोस्तों वह खंबा गिर जाएगा इस पंक्ति में जो है निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण है। अब निश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण जो है कहाँ पर है? ऑप्शन डी में हमको देखने को मिलेगा, ठीक है ना, तो ये राइट है। अगला है हिंदी भक्ति साहित्य में अष्टछाप क्या है? दोस्तों अष्टछाप क्या है आपको ये पता होना चाहिए। अष्टछाप आठ कवि हैं, तो ये आंसर इसका बी है।
अगला क्वेश्चन है, मधुर मधुर मेरे दीपक जल में अलंकार है। तो मधुर मधुर मेरे दीपक जल में कौन सा अलंकार है? ये पुनरुक्त प्रकाश अलंकार है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हम लोग भारतीय दूरदर्शन का धारावाहिक है ये हम लोग, यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह क्वेश्चन नंबर ग्यारह में। तो हम लोग की पटकथा का लेखन किसने किया था? तो हम लोग की जो धारावाहिक है जो दूरदर्शन में प्रसारित होता है, तो इसकी पटकथा जो लिखी थी वो मनोहर श्याम जोशी ने लिखी थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अवनी शब्द का विलोम शब्द है। दोस्तों अवनी का विलोम शब्द क्या है? अंबर, ठीक है ना। अवनी का विलोम शब्द क्या है? अंबर है। अगला है, संखैश्वर्य शब्द में कौन सी संधि है? ठीक है ना। तो संखैश्वर्य शब्द में जो है यण संधि है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। अगला है, द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन कब और कहाँ संपन्न हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पर द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन की बात की जा रही है, तो ये हुआ था 28 से 30 अगस्त 1976 को मॉरिशस में, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, बैठक में उपस्थित व्यक्तियों के पदानुसार नाम, उनकी राय का पूरा विवरण सहित कार्यसूची में रेखांकित कार्यों पर हुए विचार विमर्श का संक्षिप्त एक विवरण जो बनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर कार्यवृत्त होता है दोस्तों, ठीक है ना। कार्यवृत्त इसका राइट आंसर होता है। कर्दम का पर्यायवाची शब्द है, तो कर्दम का पर्यायवाची शब्द क्या है? कीच, ठीक है ना। अगला है, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद हैं। दोस्तों अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद क्या हैं? विस्मयादि बोधक वाक्य। यहाँ पर ऑप्शन में जो है हम उस पर बात करेंगे, तो ये ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, विस्मयादि बोधक वाक्य अर्थ के आधार पर। और अगला प्रश्न है, गरल सुधा रिपु करही मिताई लोकाक्ति का क्या अर्थ है? ठीक है ना। तो गरल सुधा रिपु करही मिताई जो है इसका क्या अर्थ है? इसका राइट आंसर होगा दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन, ठीक है ना। दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन इस पंक्ति का अर्थ है। दोस्तों ये जो क्वेश्चन पेपर था, ये क्वेश्चन पेपर का लेवल कुछ नेक्स्ट लेवल था, काफ़ी इसमें ऐसे क्वेश्चन थे, काफ़ी मैं कह सकता हूँ कि इसका लेवल थोड़ा हार्ड था यहाँ पर। तो ये आप इसको देख लीजिए, इस तरह के क्वेश्चन पेपर अब उत्तराखंड में बन रहे हैं। तो हम यहाँ पर बहुत सारे, हम हर रोज़ एक ओल्ड पेपर हम यहाँ पर शेयर करेंगे, जब तक कि उत्तराखंड की परीक्षाएं सभी संपन्न ना हो जाए तब तक हम जो है यहाँ पर प्रत्येक दिन आपके लिए एक ओल्ड पेपर यहाँ पर प्रीवियस पेपर अपलोड करेंगे, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन है, अनेकार्थी शब्द उत्सर्ग का संबंध है, ठीक है ना। अनेकार्थी शब्द उत्सर्ग का संबंध किससे है? तो यह दान से, ठीक है ना। उत्सर्ग का संबंध है दान से है। अगला है, ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य या पद से जोड़ता है वह क्या कहलाता है? दोस्तों ये समुच्चय बोधक कहलाता है, ठीक है ना, समुच्चय बोधक कहलाता है।
अगला क्वेश्चन है, मार्च 2016 को अंतर्राष्ट्रीय पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर हुआ? तो मार्च 2016 को अंतर्राष्ट्रीय पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता का आयोजन जो है ये हुआ था पिथौरागढ़ में, ऑप्शन डी में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, अटल पेंशन योजना में सम्मिलित होने की अधिकतम आयु कितनी है? तो अटल पेंशन योजना में सम्मिलित होने की अधिकतम आयु है दोस्तों 40 वर्ष, ठीक है ना, 40 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, काशीपुर में बाल सुंदरी देवी मंदिर पर यह मेला होता है। तो बाल सुंदरी मंदिर पर कौन सा मेला होता है? यह होता है चैती मेला, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, ये यहाँ पर आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पर हम आपको आंसर बता देंगे, आप बाकी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए। 39 छात्रों यानी कि 39 छात्रों के भार का औसत 40 किलोग्राम है, ठीक है ना। तो यदि उनके अध्यापक के भार को भी सम्मिलित कर लिया जाए तो औसत भार में 800 ग्राम की वृद्धि हो जाती है। दोस्तों अध्यापक का भार कितना होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है 72 किलोग्राम, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए में देखिए आप, तो अध्यापक का भार कितना होगा? 72 किलोग्राम होगा, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में गढ़ नरेश श्याम शाह को मुगल बादशाह द्वारा एक घोड़ा व हाथी प्रदान करने का उल्लेख मिलता है? तो किस ग्रंथ में दोस्तों गढ़ नरेश श्याम शाह को मुगल बादशाह के द्वारा एक घोड़ा और एक हाथी प्रदान करने का उल्लेख मिलता है? तो ये तुजुक जहांगीरी में इसका उल्लेख मिलता है, ऑप्शन बी सही है। अगला है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित हुआ? देखिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, तो इन पर ध्यान देना है आपको और ये याद रखने हैं दोस्तों। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, ठीक है, ये कब पारित हुआ? 1948 में, 1948 ईस्वी को ये पारित हुआ था, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी हरिदत्त कापड़ी किस खेल से संबंधित है? तो अर्जुन पुरस्कार आपको पता ही है, ये खेल के क्षेत्र में मिलता है, नंबर एक बात। दूसरा जो है यहाँ पर जो है हरिदत्त कापड़ी की बात की गई है, तो हरिदत्त कापड़ी जो है किस खेल से संबंधित है? बास्केटबॉल से, ठीक है ना, ऑप्शन सी सही है। अगला है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? दोस्तों यहाँ पर जो है गुप्त वंश चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? ये श्री गुप्त था। अगला है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो यहाँ पर जनसंख्या घनत्व के संबंध में पूछ रहा है ना, जन घनत्व जो है उत्तराखंड का स्थान पूछ रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार, तो ये था 25वां स्थान, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आ, सही सुमेलित कौन सा नहीं है हमको ये बताना है। यहाँ पर दे रखे हैं चार ऑप्शन, चार ऑप्शन में तीन यहाँ पर सुमेलित होंगे और एक सुमेलित नहीं होगा, नहीं होगा, तो इसमें से बताना है दोस्तों।
लोहारी नागपाल परियोजना, यहाँ पर जल विद्युत परियोजना दे रखी है, दूसरी साइड में उसका जनपद दे रखा है। तो यहाँ पर सीधे सीधे मैं बता देता हूँ दोस्तों, बी ऑप्शन जो है विष्णु प्रयाग परियोजना ये जो है सुमेलित नहीं है। ये बाकी तीनों लोहारी नागपाल परियोजना, भनेरी मनेरी भाली परियोजना और सप्तेश्वर परियोजना तीनों जो है सुमेलित है, ठीक है ना। बी ऑप्शन यहाँ पर सुमेलित नहीं है। और बी ऑप्शन में आप देखिए विष्णु प्रयाग परियोजना कहाँ पर है, आप कमेंट में अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट में, ठीक है ना, बाकी लोगों तो। अगला क्वेश्चन है गढ़वाल का बारदोली, ठीक है ना। तो गढ़वाल का बारदोली नाम से प्रसिद्ध है, तो गढ़वाल के बारदोली के नाम से दोस्तों गुजड़ू प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है सौजन्या ने सौजन्या नौ दिन पहले फिल्म देखने गई थी, ठीक है ना। सौजन्या किसी का नाम है, ठीक है, आप इसको सानिया भी कह सकते हो, कुछ भी अलग कुछ भी नाम, लेकिन यहाँ पर सौजन्या दे रखा है। सौजन्या नौ दिन पहले फिल्म देखने गई, वह केवल बृहस्पतिवार को ही फिल्म देखने जाती है। आज सप्ताह का कौन सा दिन है? अब नौ दिन पहले गई आ तो अब सिर्फ बृहस्पतिवार को ही फिल्म देखने जाती है, तो इसका मतलब नौ दिन पहले जो बृहस्पतिवार आया होगा उस दिन ही गई होगी। तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है, तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आएगा शनिवार, ठीक है ना। अगला है भोटिया जनजाति के लोकगीत हैं। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में देखिए आप, भोटिया जनजाति के लोकगीत कौन से हैं, तो इसका राइट आंसर दोस्तों देखिए यहाँ पर तुवेरा, बाजी और तिमली, ये तीनों जो है उत्तराखंड के भोटिया जनजाति के लोकगीत हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, ठीक है ना, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, यानी कि नाइनटीन फिफ्टी टू में हुई थी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है नुकटंग देवी की पूजा की जाती है। दोस्तों नुकटंग देवी की पूजा की जाती है किस समुदाय के लोगों में की जाती है, ये पूछना चाह रहा है, तो ये की जाती है रंग समुदाय के लोगों में, ठीक है ना। यहाँ पर थारू, बोक्सा और वनरौद है, तो यहाँ पर रंग समुदाय के लोगों में ही इसकी पूजा की जाती है। जुआरी नाम है दोस्तों, जुआरी क्या है, तो जुआरी किस चीज़ का नाम है, ये एक नदी का नाम है जुआरी। अगला क्वेश्चन है व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने हेतु उत्तराखंड में प्रथम बैठक बुलाई गई थी। तो दोस्तों व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने के लिए उत्तराखंड में प्रथम बैठक जो है कहाँ बुलाई गई थी, तो ये डाडा मंडी में बुलाई गई थी, ठीक है, ऑप्शन ए सही है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है भारत की केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायित्व उत्तरदायी होती है? तो ये किसके प्रति उत्तरदायी होती है, ये राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होती है। कौन? केंद्रीय मंत्री परिषद भारत की। अगला क्वेश्चन है डिस्क्रिप्टिव, देखिए descriptive list of martial caste of Almora के लेखक कौन है? तो राइट इसका दोस्तों गंगादत्त उप्रेती जो है इसके लेखक हैं।
अगला क्वेश्चन है, यदि फीट का कोड सैंतालीस है और ट्री का कोड 91 है तो मीट का कोड क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी है। आप इसको जो है सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व करके देखिए इसको कि कौन सी ट्रिक इस पर फिट बैठती है। तो फिलहाल इसका आंसर जो है ऑप्शन सी है 118, ठीक है ना। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 41 है ना, 41, 1934 ईस्वी से इस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया। तो किस 1934 से जो है किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया? तो किया गया था समता का, ठीक है ना, समता का किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संकटकालीन अवस्थाएं व्यवस्थाएं ली गई हैं। तो संकटकालीन व्यवस्थाएं जो है, संकटकालीन व्यवस्थाएं किससे ली गई हैं? तो ये आंसर है जर्मनी के वीमर संविधान से, ठीक है ना, जर्मनी के संविधान से ली गई है संकटकालीन व्यवस्थाएं। अगला है, श्यामला ताल कहाँ स्थित है? तो श्यामला ताल स्थित है चंपावत में दोस्तों, ठीक है ना, चंपावत में स्थित है श्यामला ताल। अगला क्वेश्चन है, हिमालय का कौन सा भाग है जो करेवा के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों यहाँ पर हिमालय का कौन सा भाग है जो करेवा के लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन बी है कश्मीर हिमालय, ठीक है ना, कश्मीर हिमालय।
जिसको बाबा हिमालय भी कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? ठीक है ना, तो लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तराखंड का लिंगा, यहाँ पर लिंगानुपात पूछ रहा है, तो लिंगानुपात की दृष्टि से देश में जो है तेरहवां स्थान है, ठीक है ना, तेरहवां स्थान। अगला क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात स्थित है। तो दोस्तों धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? नर्मदा नदी पर, ठीक है ना, नर्मदा नदी पर स्थित है। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया? तो दोस्तों राज्य निर्वाचन आयोग के गठन की यहाँ पर बात की जा रही है, तो ये किया गया था अनुच्छेद 243 के के अनुसार, ठीक है ना, अनुच्छेद 243 के के अनुसार किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोहन उप्रेती हैं। तो दोस्तों मोहन उप्रेती क्या है? मोहन उप्रेती जो है सुप्रसिद्ध रंगकर्मी और एक निर्देशक हैं, ठीक है ना, मोहन उप्रेती। 48 क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है 49, आप सीधे चल रहे हैं और फिर आप बाईं ओर मुड़ गए, यदि इस समय अस्त होता सूर्य आपके दाईं ओर होता है तो आरंभ में आप किस दिशा में चल रहे थे? तो दोस्तों ये आसानी से ये क्वेश्चन बन जाएगा, तो ये पश्चिम की ओर इसका राइट आंसर है। आप इसको बनाकर, आरेख बनाकर इसका सही आंसर बता सकते हैं। उसका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित में से किसने इस बात पर जोर दिया था कि ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाने के लिए आर्थिक व राजनीतिक शक्ति का विकेंद्रीकरण होना चाहिए? तो ये किसने कहा था दोस्तों? ये महात्मा गांधी जी ने कहा था इस बात को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित अनुसूची है। तो पंचायती राज व्यवस्था से अनुसूची तो है, कौन सी अनुसूची? ग्यारहवीं अनुसूची है। अगला दोस्तों, गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसने लिखी है? तो गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक जो है कि, किसके द्वारा लिखी गई है? पातीराम के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन डी में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, उष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है सवाना, ठीक है ना, ये सवाना कहा जाता है उष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों को। अगला क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं? तो दोस्तों दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं आप इसको जो है गिन सकते हैं, या फिर आपको अगर कोई ट्रिक आती है तो इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो है हम आपको आंसर बताएंगे, ये बारह इसमें वर्ग हैं, आप सॉल्व करके अपने आंसर को मैच कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से छत्रक शिला पाई जाती है। तो छत्रक शिला जो है मरुस्थल में पाई जाती है, छत्रक शिला, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो सिंचाई अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड में कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों रुड़की, ठीक है ना, रुड़की में है सिंचाई अनुसंधान संस्थान। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को पिछहत्तर रुपये में विक्रय किया करने पर एक आदमी को चार प्रतिशत की हानि हो जाती है, उस वस्तु को कितने में बेचा जाए कि बीस प्रतिशत का लाभ हो? तो दोस्तों यहाँ पर ये भी यहाँ पर कैलकुलेशन का है और यहाँ पर आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसका हम राइट आंसर बता दें, अपने आंसर से मैच कर लीजिएगा। ये 93.75 यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है, प्रसिद्ध गर्जिया देवी मंदिर किस नदी के किनारे पर स्थित है? ये आप सभी को पता होगा ही, तो ये कोसी नदी के आ, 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 किनारे पर स्थित है, ठीक है ना। 58 का बी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, अश्व अक्षांश कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अश्व अक्षांश किसे कहते हैं? ऑप्शन सी यहाँ पर उपोष्ण उच्च दाब पेटी को अश्व अक्षांश कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता संविधान के अनुच्छेद में वर्णित है। तो दोस्तों कौन से अनुच्छेद में वर्णित है ये हमको बताना है। ऑप्शन बी पर ध्यान दीजिए, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एफ में जो है ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता को वर्णित किया गया है। कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता कौन था? तो कुमाऊं में जो चंद शासन का जन्मदाता था वो किसे माना जाता है? राजा सोमचंद को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, आधा राज्य अंग्रेजों ने अंग्रेजों के कब्जे में जाने के पश्चात गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी श्रीनगर से हटाकर कहां पर स्थित की थी? तो ये की थी टिहरी में, ठीक है ना, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, सन 1926 में कृपाराम मिश्र द्वारा कोटद्वार में पत्रिका को शुरू किया गया था। तो ये गणदेश के नाम से शुरू किया गया था 1926 में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भगत जवाहरमल का नाम संबंधित है। तो भगत जवाहरमल का नाम किससे संबंधित है? तो ये है कूका विद्रोह से, ठीक है ना, तो कूका विद्रोह से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस शासन व्यवस्था को स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों ये जाना जाता है कत्यूरी साम्राज्य को, ठीक है ना, ऑप्शन ए सही है, कत्यूरी साम्राज्य को स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस कौन सा है? तो दोस्तों उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस है ग्लोली सॉरी ग्लोगी जल विद्युत, ठीक है ना, ग्लोगी जल विद्युत ये उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सॉरी राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? तो ये सी राजगोपालाचारी के नाम पर रखा गया है, ठीक है ना, ऑप्शन बी है। उसके बाद है, निम्न शब्दों को अर्थपूर्ण रूप से सुव्यवस्थित करने पर सही विकल्प होगा। तो इनको व्यवस्थित करना है सही तरीके से और उसके आधार पर जो है इसका सही जो जैसे इनको नंबर वाइज करना है, ठीक है ना, तो कौन सा पहले आएगा, किस तरीके से होगा। जैसे सबसे पहले विज्ञापन आता है, ठीक है ना, उसके बाद आवेदन करते हैं, तो इस तरीके से इसको एक सीरीज में लगाना है। तो दोस्तों इसकी सही सीरीज होगी ऑप्शन डी। जैसे सबसे पहले विज्ञापन हो गया, तो उसके बाद आपका आवेदन करना होता है, उसके बाद साक्षात्कार होता है, उसके बाद चयन होता है, उसके बाद आपका नियुक्ति होती है, जिसमें जिसके लिए आप काफ़ी मेहनत कर रहे हो अभी, है ना, तो लास्ट में परिवीक्षा होती है। तो ये इतनी चीज़ें, ये ऑप्शन यहाँ पर डी सही है, ये सीरीज बनेगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 69, शाह पदवी प्रयोग करने वाला गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था? तो शाह की पदवी प्रयोग करने वाला जो है गढ़वाल का प्रथम राजा था बलभद्र शाह, ठीक है ना, ऑप्शन ए। अगला है, कीबोर्ड में फंक्शन की यानी कि कुंजियों की संख्या कितनी होती है? तो कीबोर्ड में जो फंक्शन की होती है तो उनकी संख्या कितनी होती है? 12 होती है। अगला क्वेश्चन है, शारदा या काली नदी का उद्गम स्थल है, ठीक है ना, तो ये कौन क्या है इसका उद्गम स्थल? मिलम, ठीक है ना, मिलम इसका उद्गम स्थल है। अगला है the story of Indian archaeology के लेखक कौन है दोस्तों? The story of Indian archaeology के लेखक कौन है? एस एन राय, ठीक है ना, एस एन रॉय जो है the story of Indian archaeology के लेखक हैं। अगला है, निम्नलिखित में से एम एस वर्ड के रूलर में नहीं होता है। तो एम एस वर्ड के रूलर में नहीं होता है सेंटर इंडेंट, ठीक है ना, सेंटर इंडेंट एम एस वर्ड के रूलर में रूलर में नहीं होता है। अगला है, रम्माण के बारे में कौन सा कथन गलत है? दोस्तों रम्माण के बारे में कौन सा कथन गलत है हमको ये बताना है, सही वाला नहीं बताना। बाकी सही जो तीन होंगे या दो होंगे, जितने भी होंगे उसमें से हमको कौन से बताने हैं जो गलत है। तो इसमें ढोल का प्रयोग वर्जित है। दोस्तों देखिए यहाँ पर ढोल का प्रयोग वर्जित है, ये कथन जो है रम्माण के बारे में गलत है। बाकी यह जनपद चमोली का एक लोक उत्सव है रम्माण, ये नई बात है, इसको जानना जरूरी है। इसमें मुखौटा के साथ नृत्य होता है और इसको यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत घोषित किया गया है। तीनों सही है। और बाकी इसमें ढोल का प्रयोग वर्जित है, ये गलत है। अगला क्वेश्चन है, चमोली जनपद का सृजन कब हुआ था? तो चमोली जनपद का सृजन हुआ था दोस्तों 24 फरवरी 1960 को, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन इसमें प्रिंट नहीं हो पाया है, तो 76 का प्रिंट नहीं आया है, तो 77 देखते हैं। प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका कहाँ पर स्थित है? ये गंगोली हाट में, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत, तो ये यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। अगला है, निम्नलिखित में से एम एस पी एस का पूरा नाम क्या है? तो एम एस पी एस का, सॉरी, एस एम पी एस का पूरा नाम क्या है? तो S M P S, S M P S का पूरा नाम है स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है ना, switch mode power supply, option A सही है। डॉक्टर दीवान भाकुनी संबंधित हैं। दोस्तों डॉक्टर दीवान भाकुनी किससे संबंधित है? औषधि विज्ञान से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना करने वाला कौन था? दोस्तों आगरा शहर की स्थापना करने वाला जो शख्स थे वो था सिकंदर लोदी। अगला है, सुंदर ढूंगा हिमानी किस जनपद में स्थित है? सुंदर ढूंगा हिमानी जो है बागेश्वर में स्थित है। अगला है, म्यांमार की प्रसिद्ध लोकप्रिय नेता आंग सान सू की राजनीतिक दल से संबंधित है। आंग सान, नाम इनके बड़े अजीब से होते हैं, आंग सान सू किस राजनीतिक दल से संबंधित है? तो ये है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, ठीक है, नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ? तो दोस्तों शैलेश मटियानी का जन्म हुआ अल्मोड़ा में, ठीक है ना, अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में शैलेश मटियानी का जन्म हुआ। अगला क्वेश्चन है, इसरो के P S L V C thirty eight द्वारा एक ही प्रक्षेपण में कितने उपग्रह प्रक्षेपित किए गए थे? तो ये इकतीस उपग्रह प्रक्षेपित किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गढ़वाल के बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं है? तो बावन गढ़ों में सम्मिलित जो नहीं है वो घुनी गढ़ जो है सम्मिलित नहीं है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये यहाँ पर फिर से रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया है, जीरो सिक्स ट्वेंटी फोर और सिक्सटी, उसके बाद क्वेश्चन मार्क दिया है, इस पर क्या आएगा ये आपको भरना है, एक सीरीज बनती होगी, यहाँ पर कोई ट्रिक काम करेगी, आप इसको सॉल्व करके वो ट्रिक निकालिए और हम यहाँ पर आंसर बता देते हैं। इसका आंसर है 120, ठीक है ना, तो इसको सॉल्व करके इसका आंसर 120 आएगा। तो किस तरीके से आएगा आप इसको सॉल्व कर लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के मुगल राजकुमार सुलेमान शिकोह को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी थी? ठीक है ना, सुलेमान शिकोह, दिल्ली के राजा सुलेमान शिकोह को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी थी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों पृथ्वीपति शाह ने। अगला क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू किस राज्य का पारंपरिक खेल है? तो जल्लीकट्टू जो है तमिलनाडु का पारंपरिक खेल है दोस्तों, जल्लीकट्टू तमिलनाडु का पारंपरिक खेल है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में गलत युग्म है। दोस्तों गलत युग्म देखिए यहाँ पर युग्म दे रखे हैं, उसमें से गलत कौन सा है वो हमको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चंद्र प्रभा एतवाल पर्वतारोही है और उन्मुक्त चंद क्रिकेटर है, एकता बिष्ट भी क्रिकेटर है। यहाँ पर बछेंद्री पाल निशानेबाजी नहीं है, बछेंद्री पाल जो है एक पर्वतारोही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर डी ऑप्शन गलत है। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के बारे में किसने कहा है कि यह तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो यह प्रथम था, न ही राष्ट्रीय तथा न ही स्वतंत्रता संग्राम था। तो ये कथन जो है किसने कहा है? ये कथन कहा था आर सी मजूमदार ने, ठीक है ना, ऑप्शन सी यहाँ पर सही। अगला है, श्रीनगर में स्थित अजयपाल का राजभवन किस वर्ष भूकंप के कारण क्षतिग्रस्त हो गया था? तो दोस्तों किस वर्ष जो है भूकंप के कारण क्षतिग्रस्त हो गया था जो श्रीनगर गढ़वाल में स्थित है, किसका? अजयपाल का राजभवन। तो दोस्तों ये हुआ था 1803 ईस्वी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस वर्ष में नैनीताल में भारी भूस्खलन हुआ था? ठीक है, तो ये हुआ था 1880 ईस्वी में। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में national institution for transforming India आयोग की स्थापना कब हुई? नीति आयोग की, जिसको ना नीति आयोग से पहले योजना आयोग था, तो जो योजना आयोग के बाद इसको नीति आयोग बनाया गया, तो इसकी स्थापना कब हुई? 1 जनवरी 2015 को हुई थी। अगला है, कुमाऊं परिषद का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो कुमाऊं परिषद का गठन किया गया था 1916 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये मैथ्स का क्वेश्चन शायद यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, रमेश इकतीस सॉरी इक्कीस अक्टूबर को पैदा हुआ, वह श्याम से 9 दिन छोटा है। इस वर्ष महात्मा गांधी का जन्मदिन मंगलवार को होगा, तो श्याम जन्मदिन किस दिन मनाएगा? महात्मा गांधी का जन्म का मंगलवार को होना है, यानी कि 2 अक्टूबर को उस दिन मंगलवार पड़ेगा। तो आप इसको कैलकुलेट इस हिसाब से कर लीजिए। तो इसका राइट आंसर जो होगा अभी वो ऑप्शन बी में देखिए आप, शुक्रवार होगा। अगला है, केदार मंडल पर ललितादित्य के आक्रमण की जानकारी प्राप्त होती है, तो ललितादित्य की जानकारी राजतरंगिणी से प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 97 देखिए, भारत में सैज नीति का निर्धारण किस देश के अनुभव पर लागू हुआ? भारत में सैज, ठीक है, S E Z, S E एस नीति का निर्धारण किस देश के अनुभव अनुभव पर लागू हुआ? तो ये चीन के अनुभव पर लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष वन अनुसंधान संस्थान देहरादून ने अपनी स्थापना के 100 वर्ष पूरे किए? तो ये 2006 ईस्वी को। तो अगला क्वेश्चन है, जाह्नवी नदी निम्न में से किस मुख्य नदी से संबंधित है दोस्तों? तो जाह्नवी नदी जो है भागीरथी नदी से संबंधित है, ठीक है ना, जाह्नवी नदी। हाँ, अब लास्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार की मुहरें सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के मजबूत रिश्तों को बताती है? तो दोस्तों बेलनाकार मुहरें जो थी वो सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के मजबूत रिश्तों के बारे में, ठीक है, बताती है। तो ये ऑप्शन ए है बेलनाकार। तो दोस्तों ये हंड्रेड क्वेश्चन थे जो उस पेपर में आए हुए थे 2018 के, ठीक है ना। 2018 में ये ग्राम पंचायत विकास अधिकारी का पेपर हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछे गए थे। यहाँ पर हमने जो है जल्दी जल्दी से इन क्वेश्चंस के आंसर आपको बता दिए। ये क्वेश्चन पेपर हमारे पास है तो हमने यहाँ पर इसके आंसर की आप कहें आंसर्स आपको बता दिए। बाकी जो सॉल्व करने जिसमें कैलकुलेशन थी दोस्तों, इनको आप सॉल्व करिए, क्योंकि यहाँ पर अगर हम पूरा सॉल्व करके बताएंगे तो ये वीडियो जो है पूरा दो तीन घंटे का हो जाएगा। इसीलिए हमने फटाफट फटाफट इसके आंसर्स आपको बता दिए। जिस आंसर में आपको कन्फ्यूजन लगता है या आप कुछ डिटेल में जानना चाहते हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप में या फिर यहाँ पर कमेंट में आप कमेंट जरूर करके हमें पूछ लीजिए, हम उसका आंसर आपको डिटेल में बता देंगे। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं।